दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ samsung galaxy f22 में आप यहाँ पे screenshot कैसे ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको फुल सेटिंग बताने वाली हूँ screenshot लेने की। एक तो यहाँ पे आप पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से आप इस टाइप से क्लिक करते हैं तो screenshot आ जाता है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और दूसरा तरीका ये होता है कि यहाँ पे आप अपने पाम से ले सकते हैं। यह आपकी हथेली है तो यहाँ पे आप अपना हथेली ऐसे लेके आएंगे तो screenshot आ जाता है आपका, ठीक है। तो ये मैंने एक्टिव कर रखा है, तो अभी मैं आपको बता दूंगी कि कैसे एक्टिव करना है। और एक तीसरा तरीका ये होता है कि आप किसी भी ब्राउज़र पे हैं तो वहाँ पे आप लॉन्ग screenshot लेते हैं तो कैसे ले सकते हैं। तो यहाँ पे पूरी सेटिंग के लिए आप यहाँ पे मान लीजिए कुछ भी ओपन करते हैं, क्रोम ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे जब आप screenshot लेते हैं तो यहाँ पे मान लीजिए पाम से लिया तो यहाँ पे आपको इस टाइप का स्क्रॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। फिर ये स्क्रॉल हुआ, फिर ये स्क्रॉल हुआ, फिर यहाँ पे आप स्क्रॉल कर लेंगे। इसको कहते हैं लॉन्ग screenshot. तो आप जितने मर्जी उतने पेज को लंबा करके screenshot ले सकते हैं। इतना हो गया है, यहाँ पे आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे इसको बैक कर देंगे नॉर्मली, तो screenshot आपका आ चुका है, ठीक है। और इसके बाद आपको क्या करना है, जो screenshot मैंने बताया था ना ये पाम वाला कैसे लेते हैं, तो इसको पहले एक्टिव करना है आपको। अगर यहाँ पे होम स्क्रीन पे तो वो स्क्रॉल वाला ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन आप किसी ऐसे पेज पे हैं जहाँ पे लॉन्ग screenshot आ सकता है वहाँ पे आ जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको चले जाना है एडवांस फीचर पे। एडवांस फीचर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको screenshot का ऑप्शन आएगा। आप इस पर क्लिक करके ये जो टूल बार है आपको इसे इनेबल रखना है। और यहाँ पे हाइड स्टेटस नेविगेशन बार, तो यहाँ पे जैसे नेविगेशन बार और स्टेटस आपका हाइड हो जाता है screenshot के अंदर, ठीक है। तो ये हाइड कर सकते हैं आप। और डिलीट शेयर screenshot का ऑप्शन आ जाता है। ये इसलिए होता है कि जैसे कि आप अपना screenshot किसी को शेयर कर देते हैं तो ओरिजिनल इमेज जो होती है ना वो डुप्लीकेट, वो डिलीट हो जाती है। तो यहाँ पे आप इनेबल कर सकते हैं क्योंकि दो दो इमेज रखने का कोई फ़ायदा नहीं। और screenshot फॉर्मेट आ जाता है तो इसको आप JPG और PNG में कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर देंगे और यहाँ पे थ्री फिंगर वो पाम वाला screenshot लेने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है मोशन एंड गेस्चर पे। आप यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, ये जो पाम स्वाइप कैप्चर है ना आप इसे इनेबल कर देंगे। अगर ये ऑफ होगा तो यहाँ पे आप कितना भी ऐसे करेंगे तो screenshot नहीं आएगा। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे, ऐसे करेंगे तो आपका screenshot यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसको भी आप ऐसे यहीं से लॉन्ग कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ये बड़ा पेज है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा screenshot की। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि लॉन्ग screenshot आपका दिखता कैसे है। तो आपको चले जाना है यहाँ पे अपने स्टोर पे, सॉरी गैलरी पे। और गैलरी पे जाने के बाद यहाँ पे लॉन्ग screenshot जो मैंने लिया था वो ये वाला है, शायद ये रहा।
तो आप देख सकते हैं इसको आप टच करेंगे तो इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जूम करके इसको पढ़ सकते हैं और ये बहुत ही बड़े पेज का मैंने screenshot लिया था। आप देख सकते हैं पिक्सल ज़रा से भी नहीं फटे और यहाँ पे बहुत अच्छे से screenshot आ गया है। तो ये लॉन्ग screenshot आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे screenshot की सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।